अपने यकीन से जुड़ी हुई अपने इमान से जुड़ी हुई पढ़ता हूँ उत्तरप्रदेश से ले करके आपके अहां तक तक कुछ चेहरे निकल आए पांच लाख रुपे की पोट्री लेकर उन्होंने कहा ये पांच लाख रुपे ले लिजे और घर वापस आजाएए घर वाक्षी कर दीजे एमान से मुकर जाईए और हमारे यहां आजाईए मैंने सोचा एक नजम कही जाए लेकर उस नजम की तमहीद में मैं ऐसे तमाम सर्फिरे चेहरों को एक वाक्या बताना चाहता हूँ कि आप दौलत से इमान का सौदा करना चाहते हैं शायद आपने आँखें बंद कर रखी हैं आप कितना भी भला बुरा कहें इसलाम को कितना भी बदनाम करने की कोशिशें करें लेकिन आप भूल रहे हैं कि इसलाम तो ऐसा मजभ है कि जब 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 उसे दबाने की बदनाम करने की कोशिशें की गई हैं वो और बुलंदी के साथ दुनिया के सामने आया है 14 सालों की तारीख इस बात की गवा है मैं बेगु सराय में खड़ा हूँ मैं लख्मनिया में खड़ा हूँ लेनिंग्राफ कहा जाता है इस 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 इलाके को को यहां खड़ा होगे मैं पूरी जिम्मेदारी से हिंदुस्तान का एक जिम्मेदार नागरी खो करके इस मंच से दहशत गर्दी की कड़े लब्दों में मख़मत करता हूँ मुखाल्फत करता हूँ, मिन्दा करता हूँ क्योंकि जहां दहशत गर्दी है वहां इसलाम नहीं हो सकता और जहां इसलाम है वहां दहशत गर्दी हो सकती क्या सच बात एख भी जिए तो चछ़ आपके सामने निजन सल्वाणों जैसा लिबास पहने हुई ये जो चेहरे निजन आ रहे हैं हमारा आपका चोला उड़े हुए दरसल वो मुसल्मान नहीं हैं वो कुछ लोगों के पाले हुए ऐसे चेहरे हैं जो सिर्फ इसलाम को बद् वो खूर भाने की अजाज़त कैसे दे सकता है मैं पूरी सब्यादारी से यह बात कहता हूँ मैं कड़े लगना में मजब मत करता हूँ कभी इसलाम कभी मासूमों का कट्ब करने की अजाज़त नहीं दे सकता आरे हम तो उनके मानने वाले हैं कि जिन पर रोज कुड़ा फेकती थी एक बुड़िया एक दिन जब उसकुड़ा नहीं फेक पाई तो आप उसका हाल चाल लेने के लिए उसके घर गए हम तो उनके मानने वाले हैं ये जो लोग हैं इनके खिलाब खड़े होईए देशतगर्दी की मजब मत करिये क्योंकि दुनिया आपकी तरफ बहुत बुरी नदरों के साथ देख रही है बोलना पड़ेगा मैं ये कह रहा हूँ दोस्तों कि जिस तरह बिसमिल्ला कह करके शराब पीने से हराम शराब हलाल नहीं हो जाती उसी तरह अल्ला हुआ पर कह करके किसी मासूम का कत्ड कर देने से वो कत्ड जायस नहीं हो जाता हम बजब मत करते हैं इसके पुरेंगोस्तान के 30 करोण मुसल्मानों की तरफ से कहना चाहते हैं कि आप मुम्बाइजाम लगाते हैं और कहता है कि हम अपनी कबरस्तानों में तहशत गर्दों को दफनाने की इजाज़त तक नहीं देंगे आप इन बातों को क्यों भूल जाते हैं ये बदनाम करने की साजिशें बंद करिये ये घरवापसी की साजिशें बंद करिये आप कभी लवापसी लेके आते हैं और अबाब जाख्रनाइक साथ को बदनाम करने की कोशिशों में लगे हुए हैं घक्राइडा भी कैसा हो हमारे मसलखलнулग हो लेकिन ये बुरा तोर है मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि मसलकों की लड़ाई को मस्जिद और मदरसे तक महदूद करिये सड़क पर एक नजर आईए अपने खिलाफ होने वाले जल्म के साथ खड़े हो ये आज नहीं खड़े होंगे तो आप का भी नंबर आने वाला है मैं आप से ये गुजारिश करते हैं नजम शुरू करता हूँ वो कहते हैं पांच लाख लीज़े और घर वापस आजाईए वो ये भूल जाते हैं कि दुनिया की एक सुपर पावर ताकत में एक शक्ष हुआ करता था अल्ला ने उसको ऐसा हुनर दिया था उसके पैरों में ऐसा जादू था कि मुझे फिरकता था तो दुनिया अरवर डॉलर लिटा दिया करती थी लेकिन उस शक्ष को कहीं सुकून नहीं मिला तो उसने अपने चचेरे भाई से कहा कि मुझे सुकून की तलाश है चचेरे भाई ने कहा सुकून चाहता है तो पुरान पड़ उस शक्स ने कुरान पढ़ी और उसके बाद इसलाम में दाखिल हुआ उस शक्स का नाम था भाईकल जैकसन आप रेट लगा रहे हैं 5 लाट यहां अर्वो डालर ठुकरा करके लोग इसलाम की पनाह में आ रहे हैं और आप रेट लगा रहे हैं 5 लाट कुछ बात तो है मेरे इसलाम में कुछ बात तो है मेरे इसलाम में के जिस शक्स के मुक्चे से दुनिया काफ़ती थी वो सुकून की तलाश में इसलाम में आकर के मुहम्मद अली हो जाता है कुछ बात तो है मेरे इसलाम में कुछ बात तो है मेरे इसलाम में के यूसुफ योहाना मुहम्मद यूसुफ हो जाता है कुछ बात तो है मेरे इसलाम में के सुनीता विलियम्स जब अंतरिक जाती हैं तो उन्हें वहां से सिर्फ दो जगे रोशनी दिखाई पड़ती है और वो दो जगहें हैं मक्का और मदिना कुछ बात तो है मेरे इसलाम में मैं एक नजम पढ़ता हूँ आपकी अदालत में साथ ऐसे बहुत सारे चेहरे होंगे जिनों ने शायद पहले नहीं सुना हो मुझे मैं जिन चीज़ों के लिए या तो बहुत बदनाम हूँ या बहुत भशूर हूँ कोशिश करता हूँ कि वहां तक आपको पहुँचाऊँ पढ़ता हूँ कहे रहा हूँ मैं ये नापकर तो लिकरे मैं हम्मत करता हूँ मेरी आवास से आवास मिलाना लबों पर हम सजा कर आयत कुरान निकले हैं वतन पर मरने मिटने का लिए अर्मान निकले हैं जमाना गरतुला है जान लेने पर तो क्या डरना हथेली पर सजा कर हम भी अपनी जान निकले हैं हथेली पर सजा कर हम भी अपनी जान निकले हैं बोलकर अपने हीमा की आवाज पर बोलकर ख्वाब घर वापसी का जो बुनते हैं वो ख्वाब घर वापसी का जो बुनते हैं वो मेरी धड़कन सुने कान को खोल कर मेरी धड़कन सुने कान को खोल कर हम मुहम्मद के इसलाम की शान पर देखता हूँ कितनी मुहबद करते हैं आप अपने आखा से मैं पढ़ता हूँ यह मिसरे के हम मुहम्मद के इसलाम की शान पर कल भी खुर्बान थे अब भी खुर्बान हैं हम मुसल्मान हैं हम मुसल्मान हैं मेरे भारत तरी मेरे भारत तरी आन है शान है हम तरी सरहतों के निगेवान हैं हम मुसल्मान हैं हम तो फारस अरब से भी आए नहीं मुझे याद हो जब मैंने बच्पन में आँखें खोली थी घुट्रों के बल चलता था मैं उबैद भाई तो मेरे पडोस में भगवती मिश्रा चाचा होते थे मेरे पडोस में सीता राम जी होते थे कभी-कभी में सड़क पार करते वे मेरे पैर लड़ खड़ाते थे तो मेरी उंगली पकड़के मुझे सड़क पार करवाते थे हमने ऐसे माशले में आँखें खोली हैं ये कौन लोग हैं जो टिकट ले करके घूम रहे हैं कि पाकिस्तान चले जाई आई अपके जो फैसला होगा वो यहीं पर होगा अपके हम दूसरी हिजरत नहीं होने वाली हैं हमसे अप दूसरी हिजरत नहीं होने वाली हैं अब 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 ये जो लोग हैं जो कहते हैं साब कि हिंदुस्तान हमारा है आपक क्या है मैं उनसे चीज़ करके कहता हूँ कि आप बाइट इफाल्ट हिंदुस्तानी है गरिराज साहब आप बाइट इफाल्ट हिंदुस्तानी है हम बाइट इफाल्ट हिंदुस्तानी है हमने चुना है हिंदुस्तान को हमारा हख दो गुना है इस मुल्क पर हमने चुना है हम चाहते तो पुरुखों के साथ जो बटवारे के लोग थे उनके साथ जा सकते थे लेकिन नहीं गए हमने इस मिट्वी में अपनी सांसों को दफन करना कुबूल किया हम गए नहीं हमारा दो गुना हख है साथ मैं मिसरे पड़ता हूँ के हम तो फारस अरब से भी आए नहीं तेरे अपने हैं हम तो पर आए नहीं तेरे अपने हैं हम तो पर आए नहीं इस तरह से सितम हम पेठाए गए महसूस करिएगा कभी कभी उस सित्म को हम चेहरे से मुसल्मान नहीं लगते हम ट्रेनों के फस्कलास में सफर करते हैं मेरे इस दर्द को अर्शर शाप समझ सकते हैं उबेद भाई समझ सकते हैं फैस भाई समझ सकते हैं परवेद भाई समझ सकते हैं यह हम इन जैसे लगने वाले तमाम लोग समझ सकते हैं हम ट्रेनों के फसक्लास में सफर करते हैं हमारे पडूस में बहुत सारे लोग बैठे होते हैं हम चेहरे से मुसलमान नहीं लगते लेकिन जब हमारे मुबाइल पर फोन आता है और हम जबाब में जब वालेकुमस्सलाम कहते हैं तो हमारे आस पास की सवारियों के चेहरों के एक्स्प्रेशन्स बताते हैं के मुल्क के हालात बहुत बदल चुके हैं समझे इस इस बदलाओं को समझे बात करिए हम एरपोर्ट पर खड़े होते हैं सेक्योर्टी चेक के लिए बोर्डिंग पास पर हमारा नाम पढ़ने के बाद सेक्योर्टी इंचार्ज की उंगलियों का दबाव बताता है के मुल्क के हालात तो बहुत बदल गये हैं बोलना पड़ेगा मायूस होने से काम नहीं चलेगा भिहार वालों मायूसी खुफर है आपने मुतहिद होके बताया पुरे हिंदुस्तान को के फासिस्ट ताकतों से मुकाबला इस तरह किया जाता है मैं सलाम करूँगा आपको आप बहुत सम्मेदार लोग है आप मायूस नहीं हुए क्योंकि मायूसी खुफर है इसलाम में दूपते हुए सूरच को देख करके लोग दर्वाजा बंद कर लेते हैं और उपते हुए सूरच को देख करके लोग दर्वाजा आप खो देते हैं जिन अंग्रेजों की हुकूमत में कभी सूरज नहीं डूपता था जब वो वक्त से आँख नहीं मिला सके तो आज उनके राजाओं के कपड़े बैंडबाजे वाले पहनते हैं समझना पड़ेगा इस बात को मैं पढ़ता हूँ बन के हम तो फारस अरब से भी आए नहीं तेरे अपने हम तो पर आए नहीं इस तरह से सितम हम पे ठाए गए मुदतें हो गई मुस्कुराए नहीं पटना से लेकर के दिल्ली तक इमरान परताफ गड़ी के मिस्रों की गवाँ हैं हंदुस्तान की हजारों इमारतें के मेरे पुर्खों की जागीरदारी है ये के मेरे पुर्खों की जागीरदारी है मत समझना के हम लोग महमान है हम मुसल्मान है हम मुसल्मान है मेरे पुर्खों की जागीरदारी हम लोग मुसल्मान है हम मुसल्मान है आखरी बंद पढ़ता हूँ इस नजम का घरवापसी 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 स्वामी जी योगी जी प्राची जी कराना है घरवापसी तो मैं दो नाम गिना रहा हूँ अगर करा सकी है तो उनकी करवाईए पूरे हंदिस्तान ने बहुत पलगोंपे बढ़ा के सुना है जिन पर मैंने कहा है उत तक चोंग कहते है मिस्रे सुनकर किन कही है मैं पढ़ता हूँ सुनेगा के सब पे लागू न ये बेवसी कीजिए अपने घर की भी कुछ चोक सी कीजिए अपने घर की भी कुछ चोक सी कीजिए हूँ वो मुखतार नकवियाओं शेह नवाद हूँ वो मुखतार नकवियाओं शेह नवाद पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए और जो अधर दोस्त खड़े हैं जो उनकी पूरी रार एक भी मिस्रे पे किसी को दाद नहीं दी है मैं उन्हें की परता हूँ मैं इन्हें भी लोगों को शामिल करता हूँ ये सामने बैठे लोगों को और पीछे बैठे के शक्स को शामिल करता हूँ क्योंकि अब जो मिस्रे पढ़ने जा रहा हूँ ये आपके आठ सो सालों की तारीख है इन मिस्रों में मेरे इमान, मेरा तेवर, मेरी खुद्दारी, मेरा जमीर बोलता है इन मिस्रों में कि पाँच दिन की हुखुमत पे इतना नशा एक एक खाथ को यहां से वहां तक कसम है एक खाथ हवामे उठावा नजर आना चाहिए इन मिस्रों पे कि पाँच दिन की हुखुमत पे इतना नशा हम तो वो हैं जो सतीयों से सुल्तान है हम मुसल्मान हैं हम मुसल्मान हैं हम मुसल्मान हैं जा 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 बोलो कारंगी खाय।